जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ahoi ashtami के व्रत में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। साथ ही साथ हम बताएंगे कि ahoi ashtami vrat kab hai और उसमें पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और तारों को देखने का समय क्या है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, माताएं अपने बच्चे की दीर्घायु के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, उनकी सफलता के लिए अहोई अष्टमी का व्रत करती है। यह व्रत कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को पड़ता है। इसके अलावा अहोई अष्टमी का व्रत रखने से जिनको संतान प्राप्ति में बाधा है वो भी दूर होता है और उनको सुयोग्य संतान की प्राप्ति होती है। इसके अलावा मान्यता है कि अगर ahoi ashtami vrat वाले दिन राधा कुंड में स्नान करते हैं तो निसंतान दंपति को भी संतान की प्राप्ति होती है। आपको बता दें कि साल 2023 में यह व्रत 5 नवंबर को रखा जाएगा। अष्टमी तिथि की शुरुआत 4 नवंबर को मध्य रात्रि में बारह बजकर उनसठ मिनट पे हो जाएगी और इसका समापन 5 नवंबर को मध्य रात्रि में तीन बजकर अट्ठारह मिनट पे होगा। उदया तिथि के अनुसार यह व्रत 5 नवंबर को ही रखा जाएगा। अहोई अष्टमी में तारों को देखने के बाद, तारों की पूजा करने के बाद, तारों को अर्घ देने के बाद व्रत का पारण किया जाता है। पूरे दिन निर्जला व निराहार व्रत रखा जाता है। आपको बता दें कि तारों को देखने का समय पाँच बजकर अंठावन मिनट पे है शाम में और अहोई अष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर छह बजकर बावन मिनट तक है। अहोई अष्टमी की पूजा, अहोई माता माता पार्वती के रूप हैं और गणेश उनके पुत्र हैं, इसलिए ahoi ashtami vrat वाले दिन शिव परिवार की पूजा अवश्य करनी चाहिए। चलिए जानते हैं इस दिन आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। आपको बता दें कि इस दिन भूल कर भी आपको दूध और दूध से बनी चीजों का सेवन नहीं करना है। इस दिन कोई भी फल भी व्रती को ग्रहण नहीं करना चाहिए। पूरे दिन का उपवास रखने के बाद तारा देखकर अर्घ दिया जाता है और प्रसाद में जैसे करवा चौथ में पकवान बनते हैं उसी प्रकार पकवान बनाया जाता है, जैसे खीर, हलवा, पूरी, चना, गुलगुले। ये सारे पकवान अहोई माता को भोग में लगाकर और जब आप तारों को देखकर अर्घ दे दें तो प्रसाद में जो पकवान बनाए हैं वही ग्रहण करके व्रत का पारण करना चाहिए। लेकिन एक सवाल आता है कि प्रेगनेंसी में अहोई अष्टमी का व्रत कैसे रखें निर्जला। तो प्रेगनेंसी में प्रेग्नेंट वुमेन को कुछ नियमों का पालन करना है, जैसे।
ahoi ashtami का व्रत उन्हें निर्जला नहीं रखना है, वो अन्न को छोड़कर बाकी चीजें खा पीकर व्रत रख सकती हैं। इस दिन अहोई माता को दूध भात का भोग अवश्य लगाना चाहिए। भोग के समय माता को लाल फूल अर्पित करना चाहिए और जब पूजा संपन्न हो जाए तो दूध भात बच्चों को खिलाना चाहिए, अपने बच्चे को, और लाल फूल जो आपने चढ़ाया है माता को वो बच्चों के हाथ में दे देना चाहिए। इसके अलावा आपको बता दें कि आज के दिन कुछ नियम भी है जो कि आपको अहोई अष्टमी व्रत वाले दिन नहीं करना है। व्रत आपने नहीं भी रखा हो तो आज के दिन तामसिक चीजों से परहेज करें। इस दिन ना तो बच्चों को डांटे, ना ही उस पर हाथ उठाए। अहोई अष्टमी व्रत वाले दिन दिन में सोना नहीं चाहिए। भूल कर भी आज के दिन नुकीली और धारदार चीजें इस्तेमाल नहीं करना है, सिलाई बुनाई नहीं करना है, मिट्टी को नहीं छूना है और ना ही खुरपी लगाना है। तो दोस्तों, ये मैंने बताया अहोई अष्टमी व्रत में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, तारों को देखने का समय क्या है। साथ ही साथ हम नियम की भी बात किए कि अहोई अष्टमी व्रत वाले दिन कौन से नियमों को अपनाना है। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.